सो हेलो बच्चा लोग, welcome back to the formula revision series. एक ऐसा सीरीज जहां पे हम लोग फॉर्मुलेस के साथ साथ कॉन्सेप्ट को भी रिवाइज कर रहे होते हैं और बहुत कम से कम समय में, राइट। इसके पहले हम लोगों ने already complete electrodynamics, modern physics, we have done ray optics, thermodynamics, gravitation, KTG, सबको हमने डिस्कस कर रखा है और वो सभी एक PLAYLIST में है, उसका लिंक आपको नीचे मिल जाएगा। एंड अपार्ट फ्रॉम दैट नीचे आपको एक लिंक मिलेगा by the name gold mine link, आप ज़रूर से जाके उसको क्लिक कर देखें, आपको बहुत ज़्यादा फायदा मिलेगा आपके आने वाले एग्जामिनेशन के लिए। इस सेशन में हम लोग डिस्कस करने वाले हैं Wave Optics का पार्ट टू। पार्ट वन ऑलरेडी अपलोड हो चुका है, उसका लिंक भी आपको नीचे है। इस पार्ट टू में हम लोग Diffraction and Polarization को डिस्कस करने जा रहे हैं, राइट। इसके ऊपर आपको सवाल फ्रिक्वेंटली मिल जाता है, स्पेशली अगर हम बात करें Diffraction के, तो यहाँ पे आपको चार हम लोग इसको सब टॉपिक्स में डिस्कस करने वाले हैं और Polarization को हम लोग यहाँ पे तीन से चार टॉपिक्स में डिस्कस करेंगे। लेकिन जो न्यूमेरिकल एस्पेक्ट है Polarization का, that is basically on your Malus law, और Diffraction का जो न्यूमेरिकल एस्पेक्ट है that is from diffraction by circular aperture and angular position of minima. इसके ऊपर आपको ज़्यादा न्यूमेरिकल बनता है, लेकिन इसके अलावा भी कुछ कॉन्सेप्ट वाली बातें हैं जिस पे आपको कॉन्सेप्चुअल क्वेश्चन या फिर आपको असर्शन रीजन वाले सवाल बन सकते हैं in your JEE Main examination. हालांकि ये पूरा वीडियो आपको JEE Main and NEET aspirant दोनों के लिए रेलिवेंट है, ठीक है। तो चलिए हम लोग इसको शुरू करते हैं और इसका पीडीएफ नोट्स भी आपको नीचे मिलेगा, but as I always say आप इसको पूरा सुने, ध्यान से सुने, क्योंकि चैप्टर ही ये एक ऐसा है, ठीक है। चलिए बात करते हैं हम लोग Diffraction की। तो Diffraction का बेसिक आपको जो मीनिंग होता है that is your bending of light around corners और योर एजेस, राइट। आप देख सकते हैं यहाँ पे आपका ये एक स्लिट है और ये एक सिंगल स्लिट है, ठीक है। आपका ये पैरेलल रे ऑफ लाइट आ रहा है और एजेस पे किस तरीके से ये बेंड हो रहा है, डिफ्रैक्ट हो रहा है। अब ये जो Diffraction का इफेक्ट है वो तभी आपको ज़्यादा प्रोमिनेंट मिलेगा अगर ये स्लिट का साइज बहुत छोटा होगा। अगर स्लिट का साइज बड़ा है तब आपको Diffraction का इफेक्ट नेग्लिजिबल दिखाई देगा, ठीक है। और अगर छोटा है तो आपको ये सिग्निफिकेंट बेंडिंग या Diffraction दिखाई देगा, राइट। अच्छा, अगर हम बात करें इंटेंसिटी इन Diffraction, तो पहले तो इस डायग्राम को आप अच्छे से समझ लें। अगेन ये अपना एक सिंगल स्लिट है जिसका विड्थ स्मॉल बी है, जो आपका इंसिडेंट रेज है, पैरेलल रेज, इसका इंटेंसिटी आई नॉट है, ठीक है। हमने यहाँ पे सामने एक कॉन्वेक्स लेंस लगा दिया है ताकि हम लोग इसको कन्वर्ज करा पाए एक पॉइंट पे। ये आपका स्क्रीन है और स्क्रीन का जो दूरी है वो लेंस से कितना होगा, तो लेंस के फोकल लेंथ के बराबर होगा, ठीक है। अच्छा, अब किसी भी एंगल थीटा पे, राइट, ये सारी रेज आपको इस पॉइंट पे जाके इंटरफेयर करने वाली है। तो ये जो एंगल थीटा है, किसी एंगल थीटा के साथ आपका इंटेंसिटी कैसे वेरी करता है उसका इक्वेशन ये है, I is a function of theta is equal to I naught into sine square beta upon beta square, जहां पे बीटा कितना है, pi small b sine theta by lambda. Lambda आपको इसका वेवलेंथ हो जाएगा, थीटा ये वाला एंगल हो गया और बी स्लिट का विड्थ हो जाएगा। बढ़िया है। अब अगर हम लोग बात करें मिनिमा की, यानी कि आपका आई कब कब जीरो होगा, तो आप देख सकते हैं अगर इसको ज़ीरो होना है तो बीटा को क्या तो ज़ीरो डिग्री हो जाए, राइट, पाई हो जाए, टू पाई हो जाए, यानी कि beta has to be integral multiple of N pi. और अगर बीटा हमारा एन पाई के बराबर होगा, आप यहाँ पे देख सकते हैं आपको रिजल्ट आने वाला है sine theta is equal to N lambda by B. ये आपको कंडीशन हो जाएगा for minima for your dark fringes, right. अच्छा, अगर आपका एंगल थीटा छोटा है तो हम थीटा को आ, इस तरीके से भी लिख सकते हैं, साइन थीटा आपका हो जाएगा थीटा के बराबर, so N lambda by small B. So this is also very very important relation, ठीक है। अच्छा, इसी बात को हम लोग थोड़ा सा और आगे बढ़ाते हैं। ये आपको एक कंप्लीट पिक्चर दे रहा है कि किस तरीके से आपका इंटेंसिटी का वेरिएशन हो रहा है, ठीक है। ये आपका इंटेंसिटी वेरिएशन प्रोफाइल है, ठीक है। अच्छा, फिर से यहाँ पे ध्यान से देखिए, यहाँ पे फिलहाल इस डायग्राम में हमने उस कॉन्वेक्स लेंस को हटा दिया है। ऐसा नहीं है कि नहीं होगा, होता है, लेकिन थोड़ा सा डायग्राम का सिंप्लिसिटी के लिए बढ़िया है। तो किसी भी एंगल थीटा पे इंटेंसिटी का इक्वेशन क्या होता है वो हमारे पास यहाँ पे है, और इस इंटेंसिटी का अगर कोई ग्राफ प्लॉट करे sine theta versus I naught, right, sine theta versus I naught का ये आपको एक प्रोफाइल दिख रहा है, जहां पे आप देख सकते हैं सेंट्रल पे जो मैक्सिमा बनने वाला है उसका इंटेंसिटी सबसे ज़्यादा होगा, और यही यूनिक फीचर है आपका Diffraction का। सेंट्रल में जो आपका ब्राइट फ्रिंज बनता है वो बहुत ज़्यादा इंटेंसिटी का होता है, और आप जैसे ही ऊपर जाएंगे बहुत ड्रास्टिक डिक्रीज हो जाता है ब्राइटनेस में, इंटेंसिटी में बहुत ड्रास्टिक डिक्रीमेंट होता है। बढ़िया है। अब हम लोग बात करते हैं एनथ मिनिमा के लिए। तो हमने अभी अभी देखा था कि sine theta is equal to N lambda by small B, और यहाँ पे आप एन को जीरो नहीं पुट कर सकते, N has to start from one, N has to start from one, ठीक है। तो sine theta is equal to N lambda by B, यानी कि जो फर्स्ट मिनिमा होगा that is for sine theta is equal to lambda by B. तो आप देख सकते हैं लैम्डा बाई बी पे ये अपना साइन थीटा का एक्सिस है, सो लैम्डा बाई बी पे आपको पहला मिनिमा बनता है, दूसरा टू लैम्डा बाई बी पे, नीचे जाओगे तो आप माइनस लगा सकते हो, minus lambda by B and so on, ठीक है। अच्छा, थीटा इक्वल टू जीरो डिग्री पे, यानी कि सेंट्रल की बात की जा रही है, यहाँ पे आपको इंटेंसिटी आई नॉट के बराबर होगा, ठीक है। अच्छा, एक और यहाँ पे आप फीचर देख सकते हैं कि unlike your Y D S C, Y D S C में क्या होता था ना कि सारा इंटेंसिटी आपको four I naught, four I naught ही होता था मैक्सिमा, और मिनिमा जीरो जीरो जीरो, लेकिन यहाँ पे ऐसा नहीं है। ये वाला जो मैक्सिमा है वो आपको आई नॉट है, ये वाला मैक्सिमा ड्रास्टिकली डिक्रीमेंट है, फिर और कम हो जाता है, राइट। और दूसरा यहाँ पे एक और बात क्या है, वाई डी एस सी में आपको फ्रिंज विड्थ आप जैसे जैसे ऊपर भी जा रहे हो वो हमेशा सेम रहता था, lambda capital D by small D, लेकिन यहाँ पे आपको ये जो विड्थ है ना वो भी डिक्रीज होता जाता है। आप देख सकते हैं ये वाला जो आपको गैप है वो ज़्यादा है, ये वाला गैप कम होगा, फिर ये और कम हो जाएगा, राइट। डोंट कंफ्यूज, ये गैप का length two lambda by B नहीं है, ऐसा बिल्कुल मत सोचिएगा, ये आपको साइन थीटा का वैल्यू है, ठीक है। बात की जा रही है इस ब्राइट स्पॉट के विड्थ की, तो ये वाला विड्थ आपको ज़्यादा होगा, ये वाला विड्थ कम होगा, इतना आपको ध्यान में रखना है, ठीक है। अच्छा, अब बात करते हैं डिफ्रैक्शन बाय सर्कुलर अपर्चर। तो यहाँ आप देख सकते हैं अब आपके पास एक सर्कुलर अपर्चर है जिसका डायमीटर हमने बोला है स्मॉल डी। बढ़िया है, ये आपका स्क्रीन है जो कि कैपिटल डी दूरी पे है, ठीक है, ये स्क्रीन आपका कैपिटल डी दूरी पे है और ये यहाँ पे आपके सामने फ्रिंज का डायग्राम भी बना हुआ है, फ्रिंज पैटर्न भी बना हुआ है। यहाँ पे आपको सर्कुलर फ्रिंजेस बनेंगे, यहाँ पे आपको सर्कुलर फ्रिंजेस बनेंगे, ऑब्वियसली सर्कुलर अपर्चर है इसीलिए। तो आप देख सकते हैं सेंट्रल में इतना ब्राइट स्पॉट है और जैसे ही आप दूर जाओगे इसका ब्राइटनेस ड्रास्टिकली डिक्रीज होना चालू हो जाता है। यहाँ पे आपको द मोस्ट इंपॉर्टेंट थिंग होता है कि ये जो पहला डार्क फ्रिंज बन रहा है, आप देख सकते हैं ये वाली जो काली बॉर्डर है, ब्लैक बॉर्डर, ये ब्लैक बॉर्डर का रेडियस कितना है, या फिर, या फिर अंदर में जो ये ब्राइट स्पॉट है इस ब्राइट स्पॉट का रेडियस कितना है। दोनों आपको फिलहाल यहाँ पे एक ही बात है, एक ही बात है, ठीक है। तो सर्कुलर अपर्चर के लिए आपका फॉर्मूला थोड़ा सा अलग है। यहाँ पे आपका फर्स्ट मिनिमा ऑन स्क्रीन के लिए, यानी कि ये एग्जैक्ट एंगल थीटा, ये एंगल थीटा जो होता है that is given by 1.22 lambda upon small D, right. बढ़िया है। अब अगर आपको थीटा पता है, आपके पास ये कैपिटल डी है, तो ये रेडियस कितना हो जाएगा, theta into D, theta into D, तो ये आपका हो गया, ये हो गया फॉर्मूला, ठीक है। अब अगर इसके सामने लेंस लगा हुआ है, अगर इसके सामने लेंस लगा हुआ है, आपको न्यूमेरिकल में प्रॉब्लम में अगर लेंस बोल रहा है तो ये डी की जगह आपको स्मॉल एफ यूज करना होगा, क्योंकि स्क्रीन को हम कहाँ रखते हैं, कितनी दूरी पर रखते हैं लेंस से, फोकस, अ, फोकल लेंथ के बराबर रखते हैं। तो अगर आपके पास कॉन्वेक्स लेंस है तो आप डी की जगह यहाँ पे स्मॉल एफ पुट कर देंगे, आपको ये फिर फॉर्मूला हो जाएगा। इन दोनों फॉर्मूला को एकदम ध्यान रखना है, इस पे आपको डायरेक्ट फॉर्मूला बेस्ड क्वेश्चन पूछा जाता है, ठीक है। चलिए हम लोग आगे बढ़ते हैं। Let us get into your polarization of light, polarization of light, ठीक है। तो ये एक सिंगल पेज आपको मोस्ट इंपॉर्टेंट है इस पूरे पोलराइजेशन के लिए, बढ़िया है। इसका मतलब क्या होता है कि आपका इलेक्ट्रिक फील्ड एक ही प्लेन में बस ऑसिलेट करे, राइट। तो हम लोग यहाँ पे जो फिगर ड्रॉ करने वाले हैं उसका सिंबल आपको पहले दिखा दिया गया है। ये आपको सिंबॉलिक होता है अनपोलराइज्ड लाइट का, यानी कि इलेक्ट्रिक फील्ड जो है वो आपको अलग-अलग डायरेक्शन में ऑसिलेट कर रहा है। तो इसको दिखाने के जगह हम लोग सिर्फ ये दिखाते हैं, यानी कि आपको इलेक्ट्रिक फील्ड को हमने दो कंपोनेंट में डिवाइड कर दिया है। एक आपको इस तरीके से ऑसिलेट कर रहा है और एक ये येलो डॉट दिख रहा होगा, यानी कि इनटू द प्लेन आपको ऑसिलेट कर रहा है, ठीक है। डायरेक्शन ऑफ प्रोपोगेशन आपको राइट साइड होगा, बढ़िया है। इसको हम लोग शो करेंगे अनपोलराइज्ड लाइट से। और अगर आपका लाइट पोलराइज्ड हो गया है, यानी कि हम क्या तो सिर्फ ऐसे दिखाएँगे या फिर हम सिर्फ एक डॉट दिखाएँगे, ठीक है। यानी कि आपको एक पोलराइज्ड लाइट है, एक ही प्लेन में ऑसिलेट कर रहा है, बढ़िया है। तो ये अपने पास एक पोलराइजर होता है, पोलराइजर में अपने पास एक ऑप्टिकल एक्सिस होता है, बढ़िया है। तो ये आपका एक इंसिडेंट रे है जो कि अभी अनपोलराइज्ड है और इसका इंटेंसिटी आई नॉट है। तो जब ये इससे पास करेगा तो इसका इंटेंसिटी हाफ हो जाता है। याद कर लो ये आई नॉट है, अगर अनपोलराइज्ड है तो पोलराइजर से पास करने के बाद इसका इंटेंसिटी हाफ हो जाएगा।
इसको हम लोग कहते हैं ऑप्टिकल एक्सिस या फिर पास एक्सिस। तो आपको न्यूमेरिकल में यही सब लैंग्वेज दिया रहेगा, बढ़िया है। अब इसी का कंटिन्यूएशन है अपना Malus law, the most important formula for this topic polarization. Malus law में क्या है, ये फिगर को तो हमने यहाँ पे एज इट इज बना दिया है, अपना अनपोलराइज्ड लाइट है आई नॉट, तो यहाँ पे हो गया आपका ये आई नॉट बाई टू। अब इसके आगे हमने फिर से एक और पोलराइजर लगा दिया है, लेकिन जब आपका एक पोलराइज्ड लाइट पोलराइजर से पास करता है तो हम इसे पोलराइजर नहीं बोल के एनालाइजर बोलते हैं, राइट। ये आपका न्यूमेरिकल का लैंग्वेज होगा, बढ़िया है। अब यहाँ पे आप ध्यान से देखिए, अब इस पास एक्सिस को हमने थीटा से रोटेट कर दिया है। पहले पास एक्सिस आपका ऐसे था, अब हमने थीटा से उसे रोटेट कर दिया है। अब जब ये पास करेगा इससे, इधर जो आपका इंटेंसिटी होगा that intensity is equal to I one cos square theta, यही अपना मैलस लॉ है, राइट। इसके पहले आपका इंटेंसिटी आई वन था, तो इसके इधर आपका इंटेंसिटी होगा I one cos square theta, where theta is the angle between path axis और पोलराइज्ड लाइट का डायरेक्शन। बात समझ में आ रहा है? ये जिस डायरेक्शन में ऑसिलेट कर रहा है वो उसका एंगल किसके साथ, पास एक्सिस के साथ। Very very important, very very important, बढ़िया है। और जब इसे पास करेगा तो पास एक्सिस के डायरेक्शन में ही फिर ये ऑसिलेट करना चालू कर देगा। तो अगर हम लोग इसी को जनरलाइज करें कि आपके पास ये एक पोलराइजर है और ये आपका एक पोलराइज्ड लाइट है जिसका इंटेंसिटी आई नॉट है और उसका एम्पलीट्यूड अगर ए नॉट है, ये पोलराइज्ड लाइट है, ध्यान से आप समझिएगा। तो इससे पास करने के बाद जो आपका इंटेंसिटी होगा that is I naught cos square theta और एम्पलीट्यूड हो जाएगा A is equal to A naught cos theta, ठीक है, सिंपल। अच्छा, अब हम लोग बात करते हैं कौन-कौन से आपके मेथड्स होते हैं जिससे हम लाइट को पोलराइज कर सकते हैं। तो आपके पास सबसे पहला आता है reflection. This too is very important, इसके ऊपर भी डायरेक्ट फॉर्मूला बेस्ड क्वेश्चन पहले आ चुके हैं। रिफ्लेक्शन में हम लोग, आ, का जो मेन इंपॉर्टेंट पॉइंट है that is your Brewster's law. तो आपके पास क्या है, ये आपके पास एक मीडियम है, नीचे वाला मीडियम का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स म्यू है, ऊपर वाला आपका एयर है। ये आपका अनपोलराइज्ड लाइट देखिए इस तरीके से आ रहा है, राइट। और यहाँ पे ब्रूस्टर्स लॉ क्या है समझिएगा। लॉ ये बोलता है कि अगर ये ray of light theta B angle पे इंसिडेंट होता है, अगर ये ray of light theta B angle पे इंसिडेंट होता है such that the reflected ray and refracted ray are 90 degrees apart, इनके बीच का एंगल 90 डिग्री अगर होगा तो रिफ्लेक्टेड रे कंप्लीटली पोलराइज्ड होगा। तो ये हमारा तरीका हो गया पोलराइजेशन का यूजिंग योर रिफ्लेक्शन, ठीक है। ये थीटा बी को हम लोग कहते हैं ब्रूस्टर्स एंगल, बढ़िया है। तो अगर ये थीटा बी है तो ये भी थीटा बी हो जाएगा, ये हो जाएगा आपका एंगल ऑफ रिफ्रैक्शन। और हमारे पास एक और इंफॉर्मेशन है कि इन दोनों के बीच का एंगल 90 डिग्री है। अगर ये एंगल 90 डिग्री है तो स्मॉल are को हम लिख सकते थे 90 माइनस ब्रूस्टर्स एंगल, और फिर आप इस पॉइंट पे लगा दो स्नेल्स लॉ, ठीक है, आपने लगाया स्नेल्स लॉ, आपको ये फॉर्मूला निकल के आएगा कि Brewster's angle is equal to tan inverse of mu. तो तो हमसे सवाल में डायरेक्टली ये, अ, पूछ सकता है कि इस पर्टिकुलर सिचुएशन के लिए ब्रूस्टर्स एंगल आपको कितना होगा। तो आप यहाँ पे सिंपली करोगे टैन इनवर्स म्यू। बढ़िया है, ओके। और इसी को हम लोग कहते हैं ब्रूस्टर्स लॉ, राइट। चलिए आगे बढ़ते हैं हम लोग, moving on to the second method of Polarization, that is your double refraction. अब डबल रिफ्रैक्शन में, अब यहाँ पे आपको सिर्फ कॉन्सेप्ट वाली बातें हैं, यहाँ पे आपको कोई न्यूमेरिकल नहीं है। डबल रिफ्रैक्शन में क्या होता है, दिस इज योर मीडियम, और ये मीडियम जिस मटेरियल का बनता है उसको बोलते हैं हम लोग बायरफ्रिंजेंट मटेरियल, ठीक है। फॉर एग्जाम्पल कैल्साइट हो गया, क्वार्ट्स हो गया, तो ये एक ऐसा मटेरियल होता है जिसका दो रिफ्रैक्टिव इंडेक्स होता है। अब ये आपका एक अनपोलराइज्ड लाइट आ रहा है, तो यहाँ पे आपका दो रिफ्रैक्शन होगा, राइट। ये आपका जो लाइट बेंड किया है ये आपको स्नेल्स लॉ फॉलो कर रहा है और ये वाला आपको फॉलो नहीं कर रहा है। जो नहीं कर रहा है उसको हम लोग कहते हैं एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी रे, और जो फॉलो करता है हम लोग उसको कहते हैं ऑर्डिनरी रे। बढ़िया है। तो ये जो एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी रे है ना, इसमें आपको लाइट कंप्लीटली पोलराइज होता है and in the plane polarised होता है। बढ़िया है। और ये जो ऑर्डिनरी है इसमें आप देख सकते हैं यहाँ पे डॉट बना हुआ है, यानी कि इनटू द प्लेन आपको लाइट पोलराइज्ड है, लेकिन कभी-कभी पार्शियली पोलराइज्ड भी रहता है। तो हमारे लिए जो इंपॉर्टेंट यहाँ पे पार्ट होता है that is your extra ordinary ray, जहाँ पे 100% कंप्लीट पोलराइज्ड लाइट होता है and in the plane polarised होता है। तो आपको ये सब की वर्ड्स को याद रखना है, ठीक है। स्कैटरिंग वेरी सिंपल। तो स्कैटरिंग में क्या होता है, ये आपका एक अनपोलराइज्ड लाइट है, ये आपका एक मॉलिक्यूल है, बहुत छोटा सा मिनिएचर टाइनी आपका एक मॉलिक्यूल है। तो जब ये लाइट इसके साथ टकराता है, लाइट आपका स्कैटर होता है, तो जो लाइट 90 डिग्री पे स्कैटर होगा वो कंप्लीटली पोलराइज्ड होगा, ठीक है। और यहाँ पे आप देख सकते हैं ये डॉट डॉट है, यानी कि इनटू द प्लेन आपको ये पोलराइज्ड होगा। So that is your point to remember. और कोई भी एंगल पे रिफ्रैक्ट हो रहा है तो वो आपको पार्शियली पोलराइज्ड होगा, ठीक है। अच्छा, अब यह आपका चौथा तरीका है विच इज योर डाइक्रोइज्म। तो ये आपका एक मटेरियल है, इस मटेरियल का प्रॉपर्टी क्या होता है, ये आपको एब्जॉर्ब कर लेता है हॉरिजॉन्टल वाइब्रेटिंग इलेक्ट्रिक फील्ड को, राइट। तो आप देख सकते हैं ये वाली जो इलेक्ट्रिक फील्ड है ना, हॉरिजॉन्टल वाली, वो आपको इसमें एब्जॉर्ब हो जाएँगी, और जो आपका ये वर्टिकल वाला है, राइट, वो थोड़ा सा एब्जॉर्ब होगा लेकिन इवेंचुअली ये पास हो जाएगा। तो यहाँ पे आपके पास फिर से एक पोलराइज्ड लाइट आ जाता है, बढ़िया है। And this is your last topic which is your Nicol prism. Nicol prism क्या करता है, डबल रिफ्रैक्शन के प्रॉपर्टी को ही यूज करता है। तो यहाँ पे हमारे सामने दो प्रिज्म है, राइट। आप डायग्राम देख सकते हैं। और ये जो येलो वाली चीज़ है ना, ये आपका एक अलग ही मीडियम है, इसका नाम होता है कनाडा बालसम, ठीक है। तो आपको ये सब नाम भी ध्यान में होना चाहिए। तो आप देख सकते हैं ये आपका एक अनपोलराइज्ड लाइट है, और क्योंकि यहाँ पे ये जो मीडियम है ना, ये मीडियम आपका फिर से बायरफ्रिंजेंट मटेरियल है, कैल्साइट इसमें यहाँ पे यूज़ किया जाता है, तो फिर से आपका यहाँ पे डबल रिफ्रैक्शन होगा, डबल रिफ्रैक्शन होगा। तो आप देख सकते हैं ये वाली जो है, ये वाली आपकी है ऑर्डिनरी रे, ये वाली है आपकी ऑर्डिनरी रे। तो ये ऑर्डिनरी रे आपको इस तरीके से आती है और इस तरीके से इस वाले मीडियम का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स चूज किया जाता है ताकि यहाँ पे इसका क्या हो जाए, टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन हो जाए। तो ये वाला आपको इस तरीके से मुड़ के नीचे निकल जाएगा और ये जो आपका एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी रे है ये आपका पास हो जाएगा and you will get your plane polarised light. ठीक है, तो इस वाले केस में क्या था कि दोनों सेपरेटेड नहीं था, दोनों आपको निकल रहा है, लेकिन यहाँ पे हमने दोनों को कंप्लीटली सेपरेट कर दिया है और ये हमारी काम की चीज़ है प्लेन पोलराइज्ड लाइट। तो आपको यहाँ पे टर्म सब ध्यान में रखना है। कैल्साइट इसका एक एग्जाम्पल हो गया फॉर अ बाइफ्रिंजेंट मटीरियल। फिर आपका ये क्या है, तो ये आपका कनाडा बाल्सम है और इस तरीके की छोटी छोटी बातें आपको ध्यान में रखनी है, राइट। आई होप आपको ये पूरा सेशन समझ में आया होगा। तो बहुत कम समय में हमने इसके कॉन्सेप्ट्स को यहाँ पे देखा है, डिस्कस किया है और आ, अपना जो नेक्स्ट वीडियो होगा उसमें हम लोग डिस्कस करेंगे अपना इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स, राइट। और बहुत बच्चों का डिमांड था कि सर आप ऑप्टिकल इंस्ट्रूमेंट को एक सेपरेट वीडियो में ले लीजिए, जहाँ पे हम लोग ऑप्टिकल इंस्ट्रूमेंट्स हो गया, उनका मैग्निफिकेशन हो गया, उनका रिजॉल्विंग पावर हो गया, वो सब, अ, फॉर्मुलेस को हम लोग वहाँ पर डिस्कस कर रहे होंगे। ठीक है, तो चलिए अगर आप चैनल पर नए हैं तो इसको सब्सक्राइब कर लीजिए, हम लोग और भी चीज़ों को डिस्कस करने वाले हैं। तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।